भरती स्टॉक मार्किट में तक्नी की गलबड़ी से नैशनल स्टॉक एक्चेंज पर अचानक ट्रेडिंग रुख गई NSE के इंडेक्स फीट के अपडेशन में कुछ दिक्कते आ रही है आधिकारिक बयान में कहा गया है कि सभी सेग्मेंट को बंद कर दिया गया है सिस्टम को जल से जल्द बहाल करने पर काम किया जा रहा है समस्या का समधान होते ही इसे बहाल कर दिया जाएगा आधिकारिक बयान में आगे कहा गया है कि NSE के पास रिडेंडेंसी सुनिश्चित करने के लिए हमें दोनों टेलिकॉम सर्विस प्र रॉवाइडर्स के साथ बात कर रहे हैं उनके लिंक के साथ कोई समस्या है जिसके करन NSE सिस्टम प्रभावित हुआ है ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि ब्रोकर और रिटेलर्स को जो नुक्सान हुआ है उसकी भरपाई आखिर कौन करेगा